हलो बेटा गुड मॉर्निंग गुड आफ्टर नून गुड विनिंग कैसे हो आप सभी लोग तो चलिए आपकी एक्जाम चालू हो चुकी है मैं अपने तरफ से आपको बेस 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 विशेद देना चाहोगा आपको बहुत अच्छे से लिखना और जब तक एक्जाम का लास पेपर का लास वर्ड नहीं लिखते हो तब तक हिम्मत बिलकुल नहीं हारना है आपको बहुत अच्छे से पेपर लिखके आना है जो भी आता है बिंदास लिखके आना है और एक बात का आपको जरूर ख्याल कि जैसे आप paper देखे आते हो आपको उसके पर बिल्कुल भी discussion नहीं करना है ना उसके marks calculate करना है ना उसके बारे में सोचना है आपको immediately next paper पर focus करना है और next paper की पूरी अच्छे से तयारी और पढ़ाई चालो कर देना है जितना भी आपके पास time हो उतने time period में आपको जो है यहा fast में revision करवाना चाओगा जैसे आपने amendment में देखा होगा 2.5 घंटे का lecture है लेकिन मैं आपको यहाँ पर कुछ ही मिंटो में फटा फटा फट अच्छे से revise कर देता हूँ एक मैंने summary chart बनाया है जिसकी link आपको description column में telegram channel पर मिल जाएगी यह telegram channel आपको join करना है तो एक summary chart मैंन revision आपकी करवाने वाला हो और वह है QRMP scheme पे जो exam के लिए बहुत important है इस बार की amendments भी है और आपको इसके उपर questions भी पुछे जा सकते है तो फटा फट कुछ ही मिंटों में हम यह पूरा scheme बहुत अच्छे से revise करेंगे और no doubt exam में इसके उपर अगर कोई भी सवाल या question पुछा जाये तो आप easily उसको solve गर पाओगे तो are you ready? चलिए QRMP scheme QRMP scheme यहाँ यह जो quarterly return and monthly payment scheme है यह जो लागू की गई है यह 1st January 2021 के लिए लागू किया गया है थोड़ा हम history समझ लेते हैं यहाँ पे quarterly payment scheme जो है 2019 में government ने लाई थी पूरानी provision कुछ ऐसी थी कि अगर आपका aggregate turnover देड़ क payment quarterly return और quarterly GSTR 1 facility मिलती थी इसमें क्या होता था जिस आपको आपके साथ share करना चाहोगा कि इसमें जो पूरानी scheme थी पूरानी scheme में जो supplier है supplier को quarterly payment करना पड़ता था वो facility मिली थी small suppliers के लिए उसके बाद उसको GSTR 1 भी quarterly payment facility था और GSTR 3 भी quarterly payment था अगर कोई supplier यहाँ पे quarterly payment option ले रहा ह है तो वो अपना data GSTR 1 में quarterly basis पे update करता था जब तक data GSTR 1 में update नहीं होता है तब तक recipient को credit नहीं मिलते है यह आपको पता है otherwise rule 36 के हिसाब से जो data reported नहीं है उसमें से 5% का ही credit मिलता है तो ऐसे situation में अगर यह data GSTR 1 में quarterly basis पे दे रहा है तो वो case में recipient को भी quarterly basis पे ही credit मिलते थे इसक drawback में यह था कि recipient अगर monthly scheme में क्योंकि वो नहीं लेना चाहता है quarterly या फिर उसका aggregate turn और पुराने प्रोविजन के इसाब से देड़ करोड के उपर होगा तो monthly scheme में था और उसने इस supplier से goods buy किया होगा या services buy की होगी तो वो situation में even though उसने इस month में purchase किया अपना tax इस month में दे रहा मिलता था इसलिए सभी बड़ी industries और के अपने छोटे supplier को ये कह रही थी कि नहीं आप quarterly payment ना करे quarterly return ना दे आप monthly में लो तो हमारे लिए credit लेना आसान होगा याने जो quarterly यहाँ पे benefit दिये गए थे small business man को और के उनको यहाँ बहुत दिक्कते जा रही थी क्योंकि वो credit pass on नहीं क सकीम लाएगी साथ साथ में दूसरा एक most important change उन्होंने क्या किया दूसरा change उन्होंने ये किया कि पहले जो था जो यहाँ पे quarterly scheme के लिए आप कर रहा है तो वो case में वो payment भी quarterly basis पे करता था याने government को उन लोगों से payment जो है quarter होने के बाद आ रहा है government का भी पैसा यहाँ पे block हो आप quarterly basis पे दोगे GSTR1 quarterly basis पे दोगे लेकिन पेमेंट जो है आप monthly basis पे करोगे इसके ये दो main important changes qrmp scheme में किये गए और ये जो main changes किये गए इस changes को आपको बहुत अच्छे से समझना है तो यहाँ पे देखिएगा sorry बेटा कुछ problem हो गया था तो अब इस scheme को new qrmp scheme को समझना है तो आपको यह दो चीज़े अलग-अलग समझ लेनी पड़ेगी पहला तो आप outward supply की details किस तरह से दोगे इस scheme के तहत और payment किस तरह से करोगे और उसकी interest liability तो चलिए पहला लेता हो outward supply का यहाँ पे details आप कैसे हम पर लेते कि आप qrmp scheme आप नहीं कर रहे हो या फिर आपको वे qrmp scheme नहीं मिल सकती है क्योंकि उसकी turn or limit से ज्यादा आपका turn or है तो ऐसे case में normally क्या होता है कि आप monthly basis पे अपना outward supply का details देते हो और वो gstr1 में देते हो next month के element के date तक आप अपना gstr1 का पूरा details देते हो और य data report होता है और आगे gstr2a में recipient के update होता है और उसको credit मिलता है लेकिन अब यहाँ पे quarterly scheme में यह outward supply का जो आपको data देना है कुछ अलग तरह से देना है गौर्मेंट ने यहाँ पे कुछ facility लाई है सबसे पहले तो यह नई scheme कौन आप कर सकता है उसकी basic दो condition है एक यह उनको लाग उनको ही लागी होगी मतलब OIDAR TDS TCS का registration NRTP ऐसे कुछ लोग है जिनको GSTR 3B देने की ज़रूरत नहीं है तो उनको यह scheme लागू नहीं होगी दूसरा and very important आपका aggregate annual turnover ध्यान सुनिएगा यहाँ word थोड़ा अलग है aggregate annual turnover अप्टू 5 करोर्स in preceding financially होना चाहिए तो आप यह scheme के annual turnover और aggregate turnover में क्या कोई difference है तो यहाँ थोड़ा सा difference है उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे ठीक है तो अगर आप यह दोनों conditions fulfill कर सकते हो तो आप QRMP scheme के लिए आप करोगे अगर आप QRMP scheme के लिए आप करते हो तो आप specially outward supply का statement कैसे दोगे तो outward supply का statement आप GSTR 1 में यहाँ पे quarterly basis पे दोगे पहला पॉइंट तो समझ लो GSTR 1 आप quarterly basis पे ही दोगे return में तो no doubt obvious है कि आप वो भी quarterly basis पे दोगे लेकिन अब जो पुराना problem था कि credit कैसे pass on किया जाएगा और supplier को अगर data update करना है और अपने recipient को same month में credit pass on करना है तो कैसे pass on करेगा उसके लिए उन्होंने एक नया यहाँ पे utility लाया और वो है invoice furnishing facility जिसे मैं IFF का होगा मतलब क्या मतलब यह जो supplier है monthly basis पे यह utility common portal से डाउनलोड करके उसमें data upload कर सकता है now IFF में data upload करना क्या mandatory है now यही सवाल को मैं दूसरी ढंक से बुचता हो कि sir क्या यह monthly basis पे IFF देना composer है नहीं अगर आप यहाँ पे data quarterly basis पे direct GSTR1 में देना चाओ इस scheme के तर तो आप दे सकते हो government को कोई दिक्कत नहीं है लेकिन आपको अपने recipient को खुश करना है same month में credit pass on करना है तो आप IFF की utility use कर सकते हो और invoice furnishing facility में अपना data upload कर सकते हो now दूसरा question यहाँ पे invoice furnishing facility जो आप monthly basis पे data upload करोगे यह data only B2B transaction का होगा मतलब B2C नहीं only B2B invoices का होगा only B2B invoices इसमें upload किये जाएगे let's take example month 1 April तो April का आप अगले मेने के 13 तरीक तक याने 13 में तक आप जो है इसका IFF में data upload कर पाऊगे now अब मेरे इस month के transaction एक तिसरा बहुत important point इस month के transaction जो है मेरे B2B के यहाँ पे 15 invoices है तो क्या compulsory leave मुझे B2B के सारे 15 invoices upload करने पड़ेंगे IFF में नहीं ऐसा कोई compulsion नहीं है अगर आपको अपने 5 ही recipient को 5 ऐसे invoices है जिसका ही credit pass on करना है अभी तो आप only 5 invoices ही upload कर दो बात खतम उनको credit pass on हो जाएंगे बाकी B2B invoices की details आपको quarterly GSTR1 में दिया तो भी चलेगा now next most important restriction government ने इसके उपर क्या लाया हुआ है वो restriction ये लाया हुआ है कि आप IFF में only up to value 50 lakhs धैन सुनिएगा only up to value 50 lakhs तक कही invoice upload कर सकते हो now let's take example आपके 15 invoices है और 15 invoices की total value यहाँ पे 70 lakhs है तो आप पूरे के पूरे upload करना चाहते हो पर नहीं कर सकते वो 70 lakhs में से 50 lakhs तक की invoices आपको सिलेग करने पढ़ेंगे जो customer बहुत यहाँ पे immediate business पे credit मांग रहे है या जिसको आपको pass on करना है ऐसे 50 lakhs तक के value टेग ही invoice आप से लेग कर सकते है और IFF में आप submit कर पाओगे बाकी बचेवे invoices आप नहीं submit कर पाओगे मतलब वो बचेवे invoices के recipient नाराज हो सकते है अगर उनको same month में credit नहीं मिला तो पर क्या करें government ने restriction डाला हुआ है यह समय लो undue hardship है इसका कोई यहाँ पे दूसरा option नहीं है तो 50 lakhs तक की value के ही invoices आप upload कर सकते हो दूसरा उन्हों नहीं कहा है CDN मतलब credit note debit note भी आप इसमें update कर सकते हो IFF में now same आपको process month 2 की follow करना पड़ेगा और यह IFF आप कब submit करोगे तो अगले मैने के 13 तक आप यह upload कर सकते हो यहने first to 13 तक of subsequent month आप common portal पे द्यान सुनिएगा आप common portal पे upload कर सकते हो और होगा क्या बेटा जैसी आपने IFF upload कर दिया उसम तो आगे recipient के एक नया यहाँ पे form GSTR 2B जैसे GSTR 2A बनता था लेजर वैसे यहाँ पे GSTR 2B auto update form बनेगा उसके common portal पे रहेगा और वो 2B में 13 तरीक को IFF आ गया 14 को जो है यहाँ update हो जाए credit और यह 2B के base पे recipient अपना credit ले सकता है साथ-साथ में यह data 2A में भी update किया जाता है ठीक कि मंतरी क्या है सबसाब पहला question sir IFF तीनों मंत के होते है या only पहले दो मंत के होते है IFF यह जो है पहले दो मंत के ही होते है एक important point मेरा छुड़ गया वो बताना चाहोगा और वो यह है यहाँ पे sorry वेटा वो IFF जो है पहले दो मंत के होगे important point क्या है important point है कि अगर आपने decision ल upload करने है sorry बेटा अब आता है मंतरी अब पहला सावर आपका सकता है कि sir मंतरी का outward supply की detail क्या हम IFF में देंगे कोई जरुवत नहीं है क्यों क्योंकि आपको direct GSTR 1 देना है तो जैसी आपका quarter end हो जाएगा आपको GSTR 1 भी 13 को देना पड़ेगा और मंतरी का जो भी outward supply का detail है वो outward supply क detail आपको directly GSTR 1 में देना है now next question sir जो हम यहाँ पे quarterly GSTR 1 देगे उसमें month 1 और month 2 का जो data हमने IFF में already upload कर दिया है क्या वो data फिर से GSTR 1 में देना पड़ेगा नहीं बिलकुल भी नहीं कोई यहाँ data repetition नहीं होगा याने जो already invoices B2B आपने IFF में upload कर दिये वो फिर से GSTR 1 में देने क कोई भी ज़रूरत नहीं है तो मंत्री के इस option को हम द्यान से समझ लेते हैं whether uploaded B2B invoices या credit debit note of month 1 और 2 in IFF याने आपने IFF में upload कर दिया yes और answer is no अब पहला हम answer लेते है yes कि yes B2B invoices का data आपने upload कर दिया IFF में तो आपको जो है GSTR 1 में only मंत्री का B2B देना पड़ेगा month 3 का B2B देना पड़ेगा plus plus okay B2C की details आपको देनी पड़ेगी for all 3 months ये लिखना तो लिख सकते हो for all 3 months B2C की details आपको देनी पड़ेगी और यहां लेकिन अगर आपने month 1 और month 2 का कोई B2B का data IFF में नहीं दिया let's take example आपके 15 invoices थे और 15 में से आपने पहले month में 5 invoices upload किये जो भी आपका B2B का data है वो pending data month 1 month 2 plus month 3 का सारा data आपको GSTR 1 में update करना पड़ेगा so that आपके सारे credit B2B के pass on हो जाए plus B2C का data IFF में नहीं होता है इसलिए 3 month का B2C का data आपको update करना पड़ेगा वो invoice wise नहीं होता है वो total amount पे आपने update किया तो भी चलेगा और now आप जैसे quarter खतम ह जाएगा तो यह GSTR 1 आप 13 तक दे सकते हो इस scheme के तहट very important और कि monthly scheme में GSTR 1 आप 11 को देते हो और QRMP scheme में आप GSTR 1 जो हो वो 13 को दोगे ठीक है तो इस तरह से आप अपना outward supply की details यहाँ पे दे सकते हो now most important कुछ important points आपको यहाँ याद रखना जरूरी है जब आप outward supply का details दे रहे पहला aggregate annual turnover for preceding financial year up to 5 करोस जो condition डाली हुई है क्योंकि इनी लोगों को QRMP scheme मिलती है यह annual aggregate annual turnover जो है इसमें जो data आपने पिछले साल return में दिया गया उसी data के base पे calculate होगा मतलब अगर पिछले साल अगर आप कोई turnover return में देना भूल गया होगे तो वो consider नहीं होगा इसलिए aggregate turnover और aggregate annual turnover में difference है aggregate turnover मतलब जो भी actual basis पे आपका data था और फिर आपने declare किया हो या नहीं किया हो वो भी लिया जाएगा लेकिन यह aggregate annual turnover मतलब जो भी आपने only declare किया है आपके return में वो ही data के base पे 5 करोर्स का calculation होगा अगर कुछ data पिछले साल आप declare करना भूल गया तो वो नहीं लिया ज जाएगा उसके बाद में वेटा यहां पे ठीक है camera में कोई problem आ रहा है मैं continue करता हूँ उसके बाद में वेटा यहां पे value of supply जैसे मैंने पहली बताया था पर month आप 50 lakhs तक की value उसमें declare कर सकते हो 13 को आपको आपको IFM देना पड़ेगा अब एक important बात बता दूँ समझ लो April का आप 13 में को IFM दे दिया उसमें सिफ 5 invoices आपने declare किये फिर आपको ख्याल में आया कि अरे यार April के और दो invoices आपको declare करना था अब नहीं कर सकते है जो आपने 13 तक data दे दिया वो final हो गया उस month का अब बचेवा data only GSTR 1 और quarter खतम होने के बाद ही GSTR 1 में update होगा और recipient को credit details of IFM not required to be given again in GSTR 1 मतलब जो आपने IFM में already दे दिया वो फिर से GSTR 1 में update करने की जरुआत नहीं है next where QRMP option has been exercised once they shall continue unless register person revise the said option मतलब क्या आपने एक बार QRMP option ले लिया तो फिर वो continue रहेगा जब तक आप उससे exit नहीं लेते हो exit लेने की process भी यही कि आपको intimate करना पड़ता है now it is further clarified that the option to avail QRMP scheme is GSTN wise मतलब यह हुआ यहाँ पे कि आपके dim distinct person concept same pan के अंदर समय लो 30 branches है तो आप branch wise decide कर सकते हैं कि आप यहाँ पे QRMP scheme लोगे या नहीं लोगे पर आप जब aggregate annual turn on निकालोगे तो all or India pan basis पे ही निकालोगे लेकिन वो all or India pan basis का आपका aggregate turn on 5 करोड के नीचे होगा तो फिर आप branch wise decide कर सकते हैं कि QRMP scheme यह branch का लेना है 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 now last point ऐसा हो सकता है कि under same pan कुछ branches के लिए आपका QRMP scheme है और कुछ branch के लिए आपका monthly scheme है तो यह आपने देखा outward supply का statement का details now next बेटा यहाँ पे monthly payment and interest liability QRMP scheme जो भी register person आप कर रहा है वो payment of tax monthly basis पे देगा लेकिन अपनी सारी details GSTR 3 वे quarterly basis पे देगा now आप यह monthly payment कैसे होगा पहले इसको समझ लेते हैं जो भी supply आपने first month में किया होगा April लेते हैं तो जो भी supply किया होगा B2B supply plus B2C supply इसका payment आपको अगले मेने के 25th को देना पड़ेगा मतलब यह हुआ कि अब आपकी payment की due date QRMP scheme में आ चुकी है जनरली हमने क्या पड़ा था हमने यह पड़ा था कि GST में payment की due date नहीं होती है जो return की date होती है वही आपका payment का date होता है क्योंकि payment की बिना return upload नहीं हो सकता है monthly scheme में आज भी हो ही है मतलब अगर आप monthly QRMP नहीं ले रहे हो तो आपको monthly tax देना है और return का date है 28th of next month तब तक आपको pay कर देना है लेकिन QRMP scheme में पहले 2 मेने के लिए April और May या quarter के पहले कोई भी 2 मन्त होगा उसका payment की due date आ जाएगी अगले मेने की 25 तारिक नेक्स आपने April में जितना भी supply किया होगा B2B और B2C सबका tax आपको assist करना पड़ेगा असेस करने के लिए आपको दो method दी गई है जो दो method आगे हम detail में discuss करेंगे इस method से जो आपने actual supply किया है उस supply का tax आपको अगले मेने के 25 तारिक को करना पड़ेगा जैसे April का payment आपको 25th May को करना है और May का payment आपको 25th June को करना है अगर आपने ये 25th को नीचे दिये गए method से जो tax आप assess करोगे वो payment नहीं किया तो आपको interest liability चालो हो जाएगी और वो 26 से चालो हो जाएगी जैसे April तो आपको नहीं दिया तो 26 से May तो 26 June से चालो हो जाएगी ठीक है और वो interest आपको 18% per annum से pay करना due date नहीं है जून का हमारा general concept है जो भी supply आप जून में करोगे उसका tax आपको जो है return की जो date आएगी quarterly return की now quarterly return की दो dates दी है एक 22nd और एक 24th यह specially QR MP scheme में दी गई है कुछ dates के लिए 22nd दिया गया है और कुछ dates के लिए 24 दिया गया है तो जो भी return की date होगी तो June के supply का payment आपको उस date को करना है चली यह payment से related हो गया अब आपका एक सवाल होगा sir उपर जो आपने outward supplier का details IFF में जो हम देते है और नीचे जो आपने कहा है QR MP scheme का payment इसमें कोई connection है नहीं दोनों चीजे अलग-अलग है जो हम यह outward supplier का statement IFF में detailed information upload करते है वो सिप credit pass on करने के लिए उससे आपका payment का connection नहीं है मतलब कोई अगर यह यह मानना चाहता है कि sir जितना हम IFF में upload करेंगे उतना ही क्या हम 25 को pay करेंगे बिलकुल भी नहीं उसका कोई connection नहीं मतलब मेरा यह कहना है कि let's take example April में आपके total B2B plus B2C supply जो हुए है 15 आपके B2B हुए है और 10 supply आपके B2C हुए है तो जो भी आपने total supply किया गया नीचे जो method दी है उस method से आप tax compute करोगे औ और पूरा का पूरा tax आप पे करोगे अगले मेने के 25 तारिक तक ठीक है now पर यहां पे अगर आप outward supply का statement दे रहे हो तो यह आपके मर्जी पे है आप B2 only B2B के ही information IFF में दोगे second आप B2B के 15 invoices से उसमें से 5 invoices का ही details दे सोगोगे sorry 5 invoices का ही details आपको देना है तो आप दो यह आपकी मर्जी पे रखा गया है इसका payment से कोई connection नहीं है ऐसा भी हो सकता है कि आप जो है month 1 और month 2 का कोई IFF नहीं दे रहे क्योंकि आपको किसी को credit pass on नहीं करना है आप पूरा data GSTR 1 में दे रहे हो तो वो भी चलता है लेकिन आपको payment तो monthly basis पे करना ही पड़ेगा जो भी आपने उस month में supply किया है और यह payment नीचे दिये गए दो method से आपको करना पड़ेगा दोनों में से कोई एक method आप आप करोगे तो payment method में आपको पहली method दी है और पहली method दी है fix some method और दूसरा है self assessment method उन्होंने fix some method क्यों लाएगी इसका थोड़ा background समझ लो कि यहाँ पे अगर आपको monthly basis पे tax देना है और आप monthly basis पे पूरा assessment कर रहे हो खूद की total tax कितना, less credit कितना, net liability कितना तो फिर quarterly scheme का कोई फायदा ही नहीं होगा क्योंकि quarterly scheme small register person के लिए इसलिए लाएगे क्योंकि आपको monthly basis पे assessment की जंजट ना हो और आप quarterly basis पे information दे और monthly basis पे tax दे लेकिन अगर हम monthly basis पे actual पर tax दे रहे है तो हमें assessment तो करने ही पड़ेगा, हमारा time तो waste हो जाएगा, इसलिए government ने का कि छोड़ो, यहाँ पे हम आपको पहली method देते है, fix some method, यह method बड़ी simple है, आपको actual basis पे monthly असेस करने की कोई जरुवत नहीं, वो quarter होने के बाद असेस करना, आपको एक fixed amount government को दे देना है, यह fix some method क्या है, तो पेटा यह fix some method समझ लो, इसमें अगर आप इस quarter start होने के पहले, last quarter था, यहाँ आपका last quarter था, उसमें आपकी QRMP scheme होगी, यहाँ quarterly payment scheme में होगे, तो आपको जो है, यहाँ पे, April month का, यहाँ जो first month रहेगा, April month का tax कितना देना है, तो 35% of tax paid in cash, यहाँ यह cash ledger in a preceding quarter, मतलब क्या, preceding quarter, यहाँ तीन मैने का, जो total tax था, जो आपने cash ledger से दिया, अब इस बात को समझ लो, जो आपने cash ledger से दिया, मतलब यह, कि credit लेने के बाद, जो net होगा, जो cash ledger से दिया, उसका 35% tax आपको April का देना है, और वो ही 35% आपको May का देना है, 25 ठीक है, पहले 2 month के ही payment के liability में बता रहा हूँ, June का तो आपको actual basis पे करना पड़ेगा, और वो आपको return की due date तक देना पड़ेगा, done, तो यह 35%, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि last month तक मैं QRMP scheme में नहीं था, और इस quarter से मैं QRMP scheme आप कर रहा हूँ, तो ऐसे case में, अगर आप last quarter मे monthly scheme में होगे, और यह quarter में आप QRMP scheme में आ रहे होगे, तो जो आपने monthly basis पे, यह लास quarter का जो last month होगा, तो जो monthly basis पे tax दिया होगा, उसका 100% tax आपको April में देना है, as well as आपको May में देना है, इस scheme को example से समझ लेते हैं, जैसे, in case of, in case, last return file was quarterly basis for quarter ending March, तो March में आपने पुरे quarter मे January to March में, CGST आपने 100 दिया, SGST 100 दिया, IGST 500 दिया, और CES 50 दिया, तो अब आपको इस quarter का April का payment करते वक, इसका 35%, एने CGST 35, SGST 35, IGST 35%, एने 175, और GST compensation CES, यहाँ पे 17.5 इतना देना पड़ेगा, और same amount आपको fixed May basis पे देना पड़ेगा, और यह जो amount है, वो है, जो आपने cash ledger से पे किया है, credit लेने के बाद, और अगर आप last quarter में, monthly basis scheme में होगे, तो आपने, for the month of March 21, आपने payment किया है, 50, 50, 50, 80, तो आपको April का 100%, याने April का भी आपको 50, 50, 80, और में का भी 50, 50, 80, आपको इस तरह से payment करना पड़ेगा, इसमें एक सवाल आ सकता है, और वो यह, कि sir, last quarter में, last month में, हमारा cash ledger के through neal payment था, क्योंकि हमारे पास excess credit था, तो फिर इस बार आपको कुछ भी pay करने की जरुवत नहीं है, April और में में, क्यों, क्योंकि वो 35% of tax paid in cash, और 100% of tax paid in cash, वो zero होगा, तो ऐसे case में, आपको कुछ भी pay करने की जरुवत नहीं है, यह एक important point था, अब आत क्या है, self assessment method, जिसको हम SAM कहते है, सच कहूं तो यह method कोई इतनी अच्छी नहीं है, क्यों, क्योंकि अगर यह method में जा रहे हो, तो फिर आप quarterly क्यों जाते हो, मंतली जाना ज्यादा बेटर रहेगा, मैं क्यों ऐसा कह रहा हूँ, self assessment method में, वो क्या कहते है, self assessment method में, वो यह कहते है, कि April का जो आपका actual tax होगा, B2B, B2C का, less ITC, और आपने खुद जो assist किया, हमें मत बताओ, GSTR 3 भी आप हमें मत दो, आप खुद ही एक page का, pen कागज लो, एक blank paper पे लिखो कि आपका total tax कितना था, आपके invoice के basis पे, less ITC आपको कितना लगता है, less ITC करके, जो net आएगा, वो self assess करके, आप 25 को pay करो, क्योंकि वो, यहाँ पे fix sum हो, यह self assessment हो, देना तो आपको monthly basis पे, और 25 को ही देना है, तो आप खुद assess करके दो, लेकिन इसका, यहाँ पे problem मता हो क्या, कि अगर यह method आपको लेनी है, तो फिर मैं कहोगा, QRMP low ही मत, फिर आप monthly में जाओ ना, क्योंकि वैसे ही self assess कर रहा है, रहा क्या बाकी, वहाँ आपको GSTR 3B रहगा, तो इस monthly basis पे GSTR 3B दो, problem क्या है, हाँ, इतना है कि CA की fees बढ़ जाएगी, क्योंकि monthly basis पे आप GSTR 3B दे रहे है, तो वो situation में, वो 3B basis पे CA आपको fees charge करेगा, वो बात अलग है, लेकिन हाँ, आपको अगर compliance न मैंने ये का, कि here taxpayer can assess the tax liability, जिसमें वो ITC भी ले सकता है, दोनों में difference क्या है, यहाँ पे बेटा, जो 35% जो आपको पुरा का पुरा पे करना पड़ता है, यह ITC बिलकुल नहीं मिलता है, यह 100% पुरा का पुरा पे करना पड़ता है, ITC बिलकुल भी नहीं मिलता है, लेकिन केस में जो ITC रहेगा, नेट आएगा और नेट का आपको पे करना पड़ेगा, नीचे, नीचे उन्होंने क्या, नील लाइबिलिटी, मतलब यहाँ पर ऐसा है कि अगर आपका ITC ज़्यादा होगा उस मन्त का, जो आपने self-assess किया, तो आप ठीक है, नील पे करो, यह आपक से और इसको clarify करना चाहोगा, और next, interest liability on final assessment, क्योंकि जब आप यहाँ पे 22 या 24 तारीक को final assessment करोगे, तो final assessment के time आपकी interest liability क्या होगी, तो interest liability पे हम special discussion करना चाहोगा, चलिए, तो यहाँ पे आते हैं case 1, okay, fix some method में, fix some method में हमने क्या देखा था, fix some method में हमने यह देखा था, कि last quarter में, अगर आपने quarterly scheme ली होगी, तो जो भी आपका cash payment, e-cash ledger की थुरू आएगा, उसका 35-35% हमको देना पड़ेगा, let's take example, आपका last quarter का total tax liability 40 होगा, minus आपका ITC 15 था, यहने आपका cash payment through e-cash ledger 25 लाक्स था, तो आप fix some method में क्या करोगे, April का जब payment करोगे, तो actual basis अभी नहीं क fix कितना, तो यह जो cash ledger का 25 लाक्स है, 25 लाक्स का 35% यहने 25 into 35% कितना हुआ, तो यहाँ पर, into 35% तो 8.75 लाक्स, इतना 8.75 लाक्स आपको 25 को दे देना है, मेर का भी आपको 8.75 लाक्स fix देना है, पर जून का नहीं देना है, जून का आपको बाद में actual basis पे जब assessment होगा, उतन करोगे, GSTR1 तो आप file करोगे, GSTR1 specially June के invoices का, plus B2C के all three months के invoices का, plus spending invoice का, जो भी है, अब GSTR1 आउटवर्ट सप्लाई का, हमने already discussion कर लिया है, अब next बेटा GSTR3 भी, आप अपना final assessment करोगे, और 22nd 24th को GSTR3 भी दोगे, तो आपकी तीनों मन की, याने पुरे quarter की, April में और June, इ साट लाग कैसी बनती है, थोड़ा इसके उपर discussion, हम करना चाहेंगे, तो ये आपकी साट लाग की liability बनती है, April के आपकी actual tax, आपने जब assist किया, पूरे quarter का, क्योंकि ये तो आपको करना ही पड़ेगा, तो आपने assist किया, तो 15 लाग था, मे का 20 लाग था, और June का 25 लाग था, ऐसे 60 लाग की liability आपकी बनी है, तो ये जो 60 लाग की liability आपकी बनी है, लेस पूरे quarter का ITC आपके पास 25 लाग था, याने आपको cash leisure से देना था 35 लाग था, तो ये 35 लाग cash leisure से देना था, जिसमें से आप already pay कर चुके थे 17.5, सर ये 17.5 कहां से आया, तो बेटा आपने यहाँ fix sum method में 8.75, 8.75, ऐसे 17.5 जो है, आपने fix sum method में pay किया, तो आपका net कितना payable है, 17.5, तो ये net 17.5 आपको pay कर देना है, और वो due date को, हैने 22nd और 25th को आपको pay कर देना है, अगर आपने 17.5 due date को pay नहीं किया, तो आपके उपर interest लगाय जाएगा, और वो interest 18% per annum से लगाय जाए और वो interest चालू होगा, अगर आपकी due date 22nd होगी, तो 23rd से और 24th अगर due date होगी, तो 25th से interest चालू होगा, till the date of payment, तो ये आपने एक general provision देखे, पर अब मैं macro level पे जाओगा, ये macro level पे अगर समझा तो ठीक नहीं, तो ओके, ignore it, पर मैं कहूँगा कि ये समझ लो at final level, ठीक है, आ अब यहाँ पे देखे, जहाँ तक देखा जाए, macro level पे आपकी total तीन मैंने की, हैनि April में June, 50 lakhs, 20 lakhs और 25 lakhs, ऐसे 60 lakhs output tax liability थी, और आपका ITC अगर मैं, क्योंकि मैं पूरा assess कर रहा हो, तो ITC आपका April का 5 lakh, 8 lakh और 12 lakh, ऐसे आपका total ITC जो था 25 lakh था, जिसका हमने credit लिया, हमने total level पे तो देख लिया, अब तो आप देखो क्या होगा, April का आपका, आपने जब assess किया, तो आपकी net tax payable 10 lakh आया, में का आपका 12 lakh आया, मैं पहले specially 2 मंद का लेना चाहोगा, क्योंकि वह हमारे लिए important है, तो आपको कितना pay करना था, 10 lakh, actual basis पे, और में का कितना pay करना था, 12 lakh, लेकिन आपने fix sum method में कितना pay किया, 8.75, 8.75, कहां से आया भई, तो यह आपने 8.75, 8.75 pay किया, fix sum method में, तो अब आपका difference कितना आया, difference 1.25 और 3.75, तो सवाल यह आजाता है, कि क्या यह 1.25 या 3.75 जो है, क्या इसका हमें कोई interest देना पड़ेगा, क्योंकि हमने तो कम pay किया, तो विटा, fix sum method में, I repeat, fix sum method में, आपको इसका कोई भी interest देने के जरुवत ने, इस difference पे, क्योंकि government ने जो बोला तो हमने pay किया, वो 35% या second option में 100%, हमने जो government को बोला तो हमने pay किया, हम interest इसका देगे नहीं, in short, आपको यह individual month के difference वगरे आते तो उसका interest देने के जरुवत न लेकिन, आपने जो final assist किया, 17.5, यह 17.5 जो है, यहाँ पे यह pay नहीं किया, due date को 22-22 को तो आपको interest देना पड़ेगा, अब बिदा एक option और लेता हूँ, समझ लो, आपकी जो case to, एक छोटी से है, कि case to, आपकी total tax liability 30 लाग थी, यह total पे लेता हूँ, समझने में आसान होगा, देखो समझो तो ठीक है, पर यहाँ पे total tax liability 30 लाग थी, जिसमें से आपका ITC जो है, तीनो मन का 15 लाग था, net आपको 15 पे बल था, आपने fix-up मेथर में 17.5 पे किया है, fix-up मेथर में 8.75 और 8.75 यहाने आपने 17.5 पे किया है, ठीक है, तो आपने access पे कर दिया, क्योंकि आपक लेकिन आपने 17.5 पे किर दिया, तो आपने access पे कर दिया, तो सर, यह access पे किया, तो इसका क्या होगा, तो यह आपको इसका refund क्लेम करना पड़ेगा, यह next month में carry नहीं होता है, दोस्तो, चली, यह मैंने just आपको दिमाग में question आ सकता है, इसलिए option ले लिया, यह तो था यह last month को लेना ही नहीं पड़ेगा, आपको actual basis पे assessment करना पड़ेगा, जैसे April का, जो भी आपका B2B plus B2C supply है, तो आपका जो actual tax आता है, आपको 3B अगरे भी नहीं देना है, आपको एक just blank paper लेना है, अपना actual tax invoice के basis पे निकालना है, आपको लगता है कि इतना आपको ITC मिलना तो आपने self assessment में तरफे 20 minus 5 याने net GST पे बल 15 lakhs है, वो 25 को pay कर दिया, वैसे ही आपने second month का May का, जो भी आपका actual tax आपने self assess किया, less ITC 10 lakh रुपे, net GST आपने 20 lakh रुपे पे कर दिया 25 जुन को, और जुन का तो अभी नहीं करना है, जुन का तो आप जब final assessment करोगे, उसमें ही देखा, देखो, April का 20 lakh आपने assess किया था, 30 lakh की assess किया था, तो यहाँ पे 30 lakh और जुन का 20 lakh, जो अभी final assessment में होगा, less ITC, याने आपका 15, 15, 20 और ITC आपके 5 plus 10 plus 10, याने ऐसे 25 lakh का ITC, तो टोटल आपका 70 lakhs हुआ, 70 minus ITC आपका 25 lakhs हुआ, याने आपका payable कितना है, वीटा, 45 lakhs ह उसमें से already आपने यहाँ पे pay कर दिया, by self assessment में तो कितना pay कर दिया आपने already, और 25 तारीक को 15 lakh, प्लस यहाँ पे 20 lakh, याने 35 lakh रुपे आपने, तो आपकी liability, यहाँ पे गल्ती से नहीं लागया, आपकी liability बेटर 10 lakh रुपे आएगी, और यह 10 lakh रुपे आपको pay करना अगर यह 10 lakh रुपे आपने due date को pay नहीं किया, तो वो case में आपको interest लगेगा, और interest 18% per annum due date के next day से चलोगा, यह तो आपने broad level पे देख लिया, तो आप macro level पे एक point आपको explain कर देना चाहोगा, चलो, यहाँ पे देखो, April का 20 lakh था, 5 lakh, ने 15 lakh था, और हमने वो 15 lakh यहाँ पे pay पे भी कर दिया था, तो हमारा match हो गया, 30 lakh था, और वो 30 में से 10 minus 20 जो था, हमने 20 पे भी कर दिया, नील, तो हमारा कोई difference नहीं है, पर कोई reason के वज़े से, यहाँ पे difference आजाए, कोई reason के वज़े से, यहाँ पे difference आजाए, कभी कभी क्या होगा, कि हमने जो self assessment किया, और कि उस difference arise हो जाता है, तो यह difference पर आपको interest देना पड़ेगा, यह difference पर interest देना पड़ेगा, और interest आपको जो है, यहाँ 26 तारिक से, याने आपने April का जो में को दिया तो 26 तारिक से interest पर पे करना पड़ेगा, till the date of payment, तो बेटा, यहाँ पे fix-up method और self assessment method में क्या difference है, macro level पे, macro level पे यह है, कि fix-up method में, individual month के assessment में difference आता है, तो आपको interest देने के जरुवत नहीं है, क्योंकि वो fix-up on pay कर रहे हो, लेकिन self assessment method में, आपको individual month case में, खुदा ना खासता, यहने कई कोई reason के वज़े से, यहाँ पे difference आ जाए, तो वो case में आपको interest देना पड़ेगा, यह भी एक तरह की undue hardship है, पर कुछ नहीं कर सकते, तो आपको 3 cases है interest की, मैं यहाँ बहुत important है discuss करना चाहोगा, देखो, अगर आपने due date को pay कर दी, अगर आप आपने pay कर दिया, तो आपको interest नहीं लगेगा, लेकिन आपने यह 17.5 due date को नहीं pay किया, तो आपको interest लगेगा, आपने अगर यह 8.75 due date को नहीं pay किया, तो वहाँ पे interest लग सकता है, और उसके बाद में difference आता है, तो यहाँ interest नहीं लगेगा, लेकिन self assessment method में, चलो step by step चलते ह लेकिन अगर आपने यह due date को पे नहीं किया, तो interest लगेगा, यह तो दोनों में लगेगा, due date को जो 25 तारीक है, आपने pay किया, तो वह fix some method यह self assessment method दोनों में interest लगेगा, अगर दे दिया तो ठीक है, यहाँ पे, उसके बाद में, यह most important point किया है, most important point है, कि अगर आपके final assessment में individual month का difference आजाता है, तो self assessment method में, वह interest देना पड़ता है, जो fix some method में देने की ज़रूरत नहीं है, और आपका final assessment में, जो last tax आता है, अगर आपने 20-24 तारीक को नहीं दिया, तो वहाँ आपको interest देना पड़ेगा, तो यह एक बिटम में चार्ट में, टेबल में, यहाँ पे solve कर करते हैं, आपने 25 को pay कर दिया, फिर वह fix some method या self assessment method तो वह case में interest नहीं लगेगा, लेकिन monthly pay करते हैं, 25 को आपने अगर कुछ short payment कर दिया, not paid by 25, तो आपको दोनो method में, fix some method या self assessment method या self assessment method आपको 18% interest तो देना पड़ेगा, फिर final tax liability, final tax liability में, आपके fix some method और self assessment method में, आपने 2 मन्त का tax सही डंग से दिया है, जितना चाहिता उतना पुरा दे दिया है, तो आपको interest नहीं लगेगा, लेकिन fix some method में, अब यहाँ पे most important difference है, fix some method में, ध्यान से सुनिएगा, पहले 2 मेने की liability आपकी higher थी, fix some method में higher थी, दिखो difference आया था fix some method में, higher थी, और आपने जो pay किया, और कि पहले 2 मन्त का वो fix some method से 8.75 pay किया, जबकि liability आपकी 10 लाग थी, तो वो case में जो difference आएगा, उसमें आपको interest नहीं देना पड़ेगा, actual answer नहीं लाना चाहिए, यह उपर नीचे हो गया, यह वाला part जो है, यह नीचे आना चाहिए, यह नीचे आना चाहिए, चार्ट में आपकी liability actual month wise higher आती है, और आपने जो self assist किया, वो कम pay किया होगा, तो वहाँ आपकी liability आएगी, और वो 18% per annum से आएगी, ठीक है, I hope you understood, और जब आप final tax liability करते हो, जैसे 17.5 lakhs था, यह इधर यहाँ पे 10 लाग रुपे था, final tax liability, यह आपने due date को नहीं दिया, तो आपको interest लग ठीक है, तो यह आपने देखा, interest liability, यहाँ पे clear, अब एक important point यहाँ पे, की manner of opting, आपको composition scheme opt करना है, तो composition scheme आप financial year में कभी भी opt कर सकते हो, यहने throughout the year आप कभी भी opt कर सकते हो, और register person can opt for any quarter for first day of the second month of preceding quarter to the last day of first month of first quarter, अब मैं तोड़ा आपको, इसको diagrammatic presentation में बनताना जन्वरी, फर्वरी और मार्च में, I repeat, जन्वरी, फर्वरी और मार्च में आपकी composition scheme नहीं थी, और आप April में और June में composition scheme opt करना चाहते हो, याने यह quarter में आप करना चाहते हो, यह quarter में तो अगर आप करने का application कभ देना पड़ेगा, तो इस quarter के start होने के 2 मेने पहले, याने आ option कभ है, आप यहाँ FAME में कभी भी यह 2 मेने पहले application दे सकते हो, और कि मुझे next quarter में QRMP scheme लेना है, या फिर, यह quarter चालू भी हो गया होगा, तो डरो मत, आप quarter चालू भी हो गया, पर इस quarter में आपको April और time दिया, याने आप 30 April के, याने इस quarter के first month भी off ले सकते हो, याने for QRMP scheme तो आपको मिल जाएगी, is it clear, यहाँ पे, तो 2 मेने पहले, या इस quarter का पहला मेना, तब तक आप आप कर सकते हो, लेकिन अगर April निकल गया, तो फिर यह quarter आपको छोड़ देना पड़ेगा, आपको next quarter के लिए ही जाना पड़ेगा, और बेटा, फर्स जद्वरी में, यहाँ पे यह जो composition scheme थी, यह कुछ लोग auto-migrate हो गए, यहने, क्योंकि मैंने पहले कहा था कि quarterly payment पहले से facility थी, तो कुछ लोग auto-migrate हो गए, कुछ लोगों को यहाँ पे apply करना पड़ा, migration के लिए, तो मैंने इसका एक table यहाँ पे दिया है, यह आपको exam के लिए इतना important नि exam अच्छे से दो, all the best, yes, आप बहुत यहाँ पे, यहाँ पे lucky हो कि आपको इस बार time भी मिला, तो all the best बेटा, yes, qrmp scheme हमने बहुत अच्छे से revise किया है, इसको फटा-फट देख लेना, thank you, thank you to all of you.